नमस्कार, मैं हूँ Alka Negi Tomar. आज प्रस्तुत कर रही हूँ एक स्वरचित कविता जिसमें hanuman जी के संदर्भ में एक कथानक लिया गया है। Bali को ब्रह्मा जी का वरदान था कि वह जिससे भी द्वंद्व युद्ध करेगा उसकी आधी शक्ति Bali में समाहित हो जाएगी। इससे Bali दंभी हो गया। वह बात बात में द्वंद्व करने से उसने अत्यधिक शक्ति संग्रह कर लिया। सभी के चहेते श्री hanuman जी को एक बार Bali ने द्वंद्व के लिए ललकारा। सभी जन इस बात से त्रस्त हो गए। ब्रह्मा जी भी घबराकर Bali को समझाने गए, परंतु वह न समझा। तब उन्होंने hanuman जी को युद्ध न करने का अनुरोध किया। जब बात न बनी तो उन्होंने hanuman जी से विनती करी कि वे अपनी शक्ति का दसवां भाग ही लेकर युद्ध को जाएं। hanuman जी ने ऐसा ही किया। जैसे ही वे Bali के निकट आए, Bali तीव्र क्रंदन करता हुआ वहां से भाग गया। सभी हतप्रभ रह गए। बाद में पता चला कि hanuman जी का बल इतना अधिक था कि Bali उस बल के दसवें भाग के आधे को भी सह नहीं पाया। उसे लगा उसकी त्वचा फट जाएगी, अतः उसने भागकर अपने प्राणों की रक्षा की। रावण जैसे महाबलशाली को अपनी कांख में दबाकर रखने वाली Bali जैसे महाबलशाली भी जिस बल के छोटे भाग को भी सह नहीं पाए, उसे hanuman कैसे संभाल पाए? कारण है उनका अपने इष्ट श्री राम पर अतः श्रद्धा। उन्हीं की भक्ति में लीन hanuman जी को अपनी शक्ति का आभास भी नहीं हो पाता। अति विनम्र व सहिष्णु hanuman जी को माता की कृपा से अष्ट सिद्धियां और नौ निधियां प्राप्त हैं। हम प्रार्थना करते हैं कि उनका आशीष हम सब पर सदा बना रहे और हम श्री राम के इस दास के दास बने रहें। तो शुरू करते हैं श्री hanuman. कुमकुम राम नाम का लेपे हैं hanuman, जिह्वा पर प्रभु नाम है, है नैनों में सम्मान। Bali नाम वानर एक ऐसा, ब्रह्मा से वर लीना, युद्ध जिससे भी करूं प्रभु मैं, उसका आधा बल मुझको देना। होते करते युवा Bali, हुआ महाबली बलशाली, बात बात पर लड़ता सबसे, सबकी शक्ति आधी कर डाली। हुआ चूर मद में वो ऐसा, भूला कस्बा गांव परिवारा, भूल गया कथा हनुमत की, उन्हें द्वंद्व युद्ध को ललकारा।
दिन निश्चित हुआ द्वंद्व का, दुनिया हुई हाहाकारी, सब चाहें जीते हनुमत द्वंद्व में, पर विधि का वर अति अव्यवहारी। hanuman विनम्र युवा थे, थे सहनशील चतुर व ज्ञानी, अहंकार मद में पागल अविवेकी था Bali. भगवान चूर करो मद Bali का, जापे सब नर नारी, क्या होगा Bali का तब, जब जाएगी हनुमत की शक्ति इस पर वारी। उधर विधाता विचलित इससे Bali को समझाएं, मत कर बारी बैर सभी से, हनुमत सबको भाएं। Bali नट गया हर कारण, तब विधि हनुमत पे जाएं। विनती करी तब हनुमत से, कृपया आप ही रुक जाएं। सब प्रकार समझाने पर भी जब कुश्ती टल नहीं पाए, तब ब्रह्मा जी विनती कर बोले, प्रभु अपने बल का दसवां भाग ले जाएं। निश्चित दिवस hanuman जी श्री राम जी को ध्याए, नौ भाग शक्ति का अपने रामचंद्र पर नवाए। पहुँचे निश्चित स्थान तो देखा, Bali ठोके ताल, श्री राम की आज्ञा ले वे चले फिर धीमी चाल। बढ़े अखाड़े की ओर जब धीरे से hanuman, लगा चीखने Bali पीड़ से भागा लेकर प्राण। क्या हुआ क्या हुआ पूछें सारे, क्या हुआ निर्णय आज। Bali भागा मैदान छोड़ के, आई न उसको लाज। पूछने पर पीछे सबने जाना फिर उसका हाल। तीव्र इतना था बल हनुमत का, चटखने लगी Bali की खाल। hanuman के बल की Bali को लग ना पाई थाह। शांत विनम्र लोकप्रिय थे वे चलते अपनी राह। बल इतना था समाया इनमें, दसवां भाग भी Bali सह ना पाया। vinamrata की प्रतिमूर्ति वो राम का दास कहाया। hanuman का तप तो देखो अष्ट सिद्धियां पाई, माता की सेवा से इनने नौ निधियां कमाई। चिरंजीव ये लाल अंजना के, इनसे सीखो जीना, बल बुद्धि तप धैर्य दया से निज पर अंकुश कीन्हा। तोड़ा मद Bali का जिसने, प्रभु मेरे हृदय करो निवास। सदा रहे आशीष तुम्हारा, हम रहें दास के दास।
आज के लिए इतना ही। हमसे जुड़े रहें। नमस्कार।